नमस्कार, मैं अमृता पांडे, आप देख रहे हैं The Bihar Top. Patna का महावीर मंदिर जो है वो आस्था के साथ साथ समाज सेवा का भी एक बड़ा उदाहरण माना जाता है। आपको बता दें कि महावीर मंदिर के द्वारा कई ट्रस्ट चलाए जाते हैं, जिसमें से mahavir cancer sansthan भी एक है। mahavir cancer sansthan के 25 वर्ष पूरे होने पर रजत जयंती का आयोजन किया गया मंगलवार के दिन। इस आयोजन में राज्य के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर मौजूद थे, जिनके द्वारा वहां पे Genetic Molecular Lab का उद्घाटन किया गया। इसके बाद राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के समक्ष आचार्य किशोर कुणाल ने फुलवारी शरीफ में बच्चों के लिए एक नया कैंसर संस्थान बनाने की भी बात कही। आइए पूरी खबर आपको बताते हैं। mahavir cancer sansthan का 25 वर्ष पूरा होने पर मंगलवार को रजत जयंती मनाई गई। इस अवसर पर राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर ने राज्य के पहले अत्याधुनिक Genetic और Molecular Lab का उद्घाटन किया। मौके पर राज्यपाल ने कहा कि पीड़ित मानवता की सेवा में mahavir cancer sansthan का अलग योगदान माना जाता है। कहा कि पटना का महावीर मंदिर धर्म के साथ साथ समाज सेवा का भी उदाहरण है। समारोह में महावीर मंदिर न्यास समिति के सचिव आचार्य किशोर कुणाल ने फुलवारी शरीफ में बच्चों के लिए अलग अस्पताल खोलने का घोषणा किया। यह घोषणा उन्होंने राज्यपाल के समक्ष की। कहा कि रजत जयंती वर्ष के अंत तक यह संस्थान शुरू हो जाएगा। संस्थान के चिकित्सक अधीक्षक डॉक्टर एल बी सिंह ने कार्नी कार्किनोस हेल्थ केयर के सहयोग से mahavir cancer sansthan के नवस्थापित अत्याधुनिक Genetic Molecular Lab के विषय में जानकारी दी। उन्होंने बताया कि यह बिहार और पूर्वी उत्तर भारत का पहला ऐसा लैब है। इससे अत्याधुनिक मॉलिक्यूलर डायग्नोस्टिक की पहुंच बिहार और उत्तर पूर्वी भारत तक पूरा होगा। इस सेवा से नेक्स्ट जनरेशन सीक्वेंसिंग जैसी अत्याधुनिक पीढ़ियों का लाभ कैंसर रोगियों को उपचार में मिलेगा। संस्थान की चिकित्सा निदेशक डॉक्टर मनीष सिंह ने आगत अतिथियों का स्वागत किया। उन्होंने बताया कि बोन मैरो ट्रांसप्लांट की सुविधा पिछले साल से ही यहां उपलब्ध है। इस अवसर पर जस्टिस पी के सिन्हा, पूर्व सैन्य अधीक्षक general A K Chaudhary, Karkinos health care के डॉक्टर वेंकटरमन, पूर्व विधि सचिव वासुदेव राम, बिहार राज्य प्रदूषण नियंत्रण परिषद के पूर्व अध्यक्ष प्रोफेसर अशोक घोष समेत कई लोग मौजूद थे। आचार्य किशोर कुणाल ने बताया कि 30 दिसंबर 2005 को तत्कालीन राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम ने पीडियाट्रिक कैंसर वार्ड का उद्घाटन किया था। उन्होंने अपने सलाह पर 18 वर्ष तक के कैंसर पीड़ित बच्चों व किशोरों को।
परफेक्शन आईएएस सिविल सेवा, बीपीएससी, यूपीएससी परीक्षा के लिए एकमात्र समर्पित और रिजल्ट ओरिएंटेड संस्थान, बेहतर सफलता के लिए केंद्रित perfection IAS foundation course Hindi और इंग्लिश माध्यम में विश्वसनीय गाइडेंस के साथ सुनिश्चित की जाती है। चौसठवीं, पैंसठवीं, छियासठवीं बीपीएससी परीक्षाओं में सबसे ज्यादा 107, 69, 131 क्रमशः रिजल्ट देने वाली संस्थान परफेक्शन आईएएस।
Kumar tower, Boring Road, Patna.
निःशुल्क इलाज करने की घोषणा की थी, जो आज भी जारी है। आचार्य किशोर कुणाल ने कहा कि महावीर मंदिर कमेटी द्वारा महावीर कैंसर संस्थान का स्थापना का निर्णय उन्नीस सौ पंचानवे में लिया गया था। तब के अविभाजित बिहार में उस समय कोई कैंसर अस्पताल नहीं हुआ करता था। 12 दिसंबर उन्नीस सौ अंठानवे को परम पावन दलाई लामा ने mahavir cancer sansthan का उद्घाटन किया। 650 बेड का यह विशिष्ट अस्पताल पूर्वी उत्तर भारत का सबसे बड़ा कैंसर अस्पताल बना। आपको बता दें कि अब महावीर कैंसर अस्पताल का 25 वर्ष पूरा हो चुका है, जिसके उपलक्ष्य में रजत जयंती का आयोजन किया गया है। वहाँ पे राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर मौजूद हैं और Molecular Lab का उद्घाटन भी किया गया है। साथ ही आचार्य किशोर कुणाल ने राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के समक्ष फुलवारी शरीफ में बच्चों के लिए नए कैंसर अस्पताल बनवाने का भी घोषणा किया है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर हमारे वीडियो को आप यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।